नमस्कार शिक्षार्थियों, नैदानिक एवं उपचारात्मक पोषण की व्याख्यान श्रृंखला में एक बार आपका पुनः स्वागत है। आज हम बात करेंगे वृद्धावस्था में आहार एवं पोषण के पहले भाग के बारे में। इस व्याख्यान के दो भाग हैं, जिसमें आज हम पहले भाग में बात करेंगे वृद्धावस्था में जो शारीरिक परिवर्तन होते हैं उनके बारे में और क्या रोग देखे जा सकते हैं वृद्धावस्था में, उनके बारे में हम आज चर्चा करेंगे। तो वृद्धावस्था जीवन का सबसे आखिरी पड़ाव होता है जो प्रौढ़ावस्था के बाद आता है। इस अवस्था तक आते आते मानव शरीर थकने लगता है, शारीरिक क्रियाएँ उम्र के साथ शिथिल हो जाती हैं और शरीर में झुर्रियाँ पड़ जाती हैं। इस अवस्था में व्यक्ति अनेक बीमारियों से ग्रस्त हो सकता है। इस अवस्था में जो स्वास्थ्य होता है वह बहुत सीमा तक प्रौढ़ावस्था में जो व्यक्ति का स्वास्थ्य होता है उसका भोजन, व्यायाम, क्रियाशीलता, इन सब बातों पर निर्भर करता है। यदि व्यक्ति अपनी प्रौढ़ावस्था में स्वस्थ है, चुस्त फुर्तीला है, नियमित रूप से व्यायाम करता है, संतुलित भोजन लेता है, तो उसके आने वाली जो अवस्था, ये वृद्धावस्था होती है, वह उसमें भी स्वस्थ रहता है। वृद्धावस्था में स्वास्थ्य को कई सारे कारक प्रभावित करते हैं जो सिर्फ शारीरिक ही नहीं बल्कि आर्थिक, मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक, यह सब कारक होते हैं जो उसके स्वास्थ्य को प्रभावित करते हैं। बात करेंगे शारीरिक परिवर्तनों की। पहला जो बहुत इम्पोर्टेंट शारीरिक परिवर्तन, फिजिकल चेंज जो हम देखते हैं वृद्धों में, वह है आधारीय चयापचय दर में कमी होना, यानी कि बेसल मेटाबॉलिक रेट में कमी आ जाना। चूँकि वृद्धावस्था में शरीर में कोई निर्माणात्मक कार्य नहीं होता, नहीं कोई नए सेल्स या टिश्यूज़, कोशिकाओं या तंतुओं का निर्माण होता है, और इस अवस्था में शारीरिक क्रियाशीलता में भी कमी हो जाती है क्योंकि वृद्ध व्यक्ति जो होते हैं वो रिटायर हो जाते हैं, जॉब में नहीं होते या शारीरिक रूप से कम क्रियाशील होते हैं। इन सभी कारणों से उनका बेसल मेटाबॉलिक रेट कम हो जाता है। इस वजह से वृद्धावस्था में क्या होता है कि जो ऊर्जा की मांग है, जो एनर्जी की डिमांड है, वो भी कम हो जाती है और अवस्थाओं के कंपैरिजन में। इस अवस्था में अगला जो चेंज देखने को मिलता है वो होता है अंतःस्रावी ग्रंथियों से कम मात्रा में हार्मोन का स्रावण। वृद्धावस्था के में जो अंतःस्रावी ग्रंथियों से निकलने वाले हार्मोन होते हैं उनकी भी क्रियाशीलता में कमी हो जा हो जाती है, जिससे हार्मोन असंतुलन देखा जाता है। स्त्रियों में इस अवस्था में लगभग, इससे पूर्व अवस्था में 45 से 50 ईयर्स में मेनोपॉज हो जाता है, यानी मासिक धर्म रुक जाता है, जिसको हम रजोनिवृत्ति कहते हैं, जिस कारण महिलाओं में बहुत सारे शारीरिक और मानसिक परिवर्तन देखे जाते हैं, जैसे चित्त में निरुत्साह, अर्थात जो फीमेल्स होती हैं वो अनुत्साहित महसूस करती हैं, शरीर में शिथिलता, फटीग होता है उनको, नींद नहीं आती है, सिर में दर्द रहता है, शरीर के और भागों में भी दर्द रहता है, बेचैनी होती है, मानसिक तनाव होता है, स्वभाव में बहुत चिड़चिड़ापन आ जाता है, पाचन शक्ति बहुत कमज़ोर हो जाती है, ये सब चेंजेस देखने को मिलते हैं। थायराइड और पैराथायराइड ग्रंथियों से निकलने वाले हार्मोन के असंतुलन से इस अवस्था में कैल्शियम का मेटाबॉलिज्म ठीक से नहीं हो पाता है, जिससे वृद्ध लोग अस्थि विकृति रोग यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस से ग्रस्त हो जाते हैं, जिसमें हड्डियाँ बहुत कमज़ोर और नाजुक हो जाती हैं। नॉर्मल कंडीशंस में क्या होता है कि शरीर लगातार हड्डियों के ऊतकों का अवशोषण कर उनको बदलता रहता है, परंतु ऑस्टियोपोरोसिस की कंडीशन में नई हड्डियाँ उतनी तेज़ी से बन नहीं पाती जितनी तेज़ी से पुरानी नष्ट हो जाती हैं। और थायराइड ग्रंथि की क्रियाशीलता में भी कमी आती है, जिस कारण वृद्धावस्था में ऊर्जा की मांग भी कम हो जाती है। नाड़ी संस्थान में बहुत सारे परिवर्तन देखने को मिलते हैं। आयु बढ़ने के साथ साथ मस्तिष्क और नाड़ी संस्थान यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम और ब्रेन में बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं। जो उनकी कोशिकाएँ होती हैं, उनके सेल्स होते हैं, वो कमज़ोर हो जाते हैं, जिससे इंद्रियाँ प्रभावित होती हैं, यानी कि देखने की क्षमता, सुनने की क्षमता, सूंघने की क्षमता, ये सब कम हो जाती हैं। सोचने और समझने की, सीखने की क्षमता में भी काफ़ी कमी आ जाती है, जिस कारण आपने देखा होगा कि कोई भी नई चीज़ सीखने में वृद्धों को परेशानी होती है, वो उससे कतराते हैं। स्वभाव में बहुत परिवर्तन देखने को मिलता है वृद्धावस्था में। अधिकांश वृद्ध इस एज में चिड़चिड़े, क्रोधी, गुस्सैल हो जाते हैं, बात बात पर उनको गुस्सा आ जाता है। आ, इसका प्रमुख कारण है उनके तंत्रिका तंत्र में अव्यवस्था, हार्मोन इम्बैलेंस, आर्थिक विपन्नता, संवेगात्मक तनाव, सामाजिक स्थिति, ये सब परिवर्तन देखने को मिलते हैं। साथ ही उनके स्वाद में बदलाव आता है। आपने देखा होगा कि वृद्ध व्यक्तियों को कभी बहुत तेज़ नमक लगता है, बहुत तेज़ मीठा लगता है या नहीं लगता है, उनके सूंघने की शक्ति भी कम हो जाती है, जिस कारण उनकी भोजन के प्रति अरुचि हो जाती है। उनकी चाल में भी अंतर आ जाता है, वह धीरे धीरे चलने लगते हैं, पीठ वक्र हो जाती है, अर्थात झुक झुक जाती है और वह थोड़ा आगे की ओर झुककर चलने लगते हैं। इस एज में जो जॉब में होते हैं वो सेवानिवृत्त हो जाते हैं। इसकी वजह से भी अधिकांश वृद्धों के मन में निराशा बढ़ जाती है और वो इस एज में अपने को अकेला महसूस करने लगते हैं, क्योंकि उनके जो बच्चे होते हैं वह शादी करके सेटल हो जाते हैं। कुछ के जो बच्चे होते हैं वो अपने पेरेंट्स से अलग रहते हैं। ये सब कई सारे कारण हैं जिनसे उनके स्वभाव में परिवर्तन देखे जाते हैं। कंकाल तंत्र और दांतों में परिवर्तन आता है। जैसा अभी हमने बात करी कि वृद्धावस्था में ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है। इस रोग में हड्डियों से कैल्शियम और फास्फोरस लवण निकलने लगते हैं और <clears throat> इसकी वजह से हड्डियाँ कमज़ोर और भंगुर हो जाती हैं, अर्थात बहुत जल्दी से टूट सकती हैं। इन सब कारणों से इस अवस्था में कैल्शियम की मांग बहुत बढ़ जाती है।
साथ ही वृद्धावस्था में दांत और मसूड़े भी कमज़ोर हो जाते हैं। मसूड़े कमज़ोर होने के कारण दांत गिरने लगते हैं और दांत टूट जाते हैं तो उनको भोजन चबाने और निगलने में काफ़ी दिक्कत होती है। इसलिए जो वृद्ध होते हैं वो हमेशा मुलायम तरल भोजन ज़्यादा पसंद करते हैं। पाचन अंगों में परिवर्तन देखा जाता है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। काफ़ी बदलाव देखने को मिलते हैं। उदर यानी कि स्टमक का आकार पहले से छोटा हो जाता है और भोजन को ड्यूडेनम में पहुँचने में अधिक समय लगता है। ड्यूडेनम छोटी आंत का पहला भाग होता है, यानी कि वह भाग जो आ, पेट को छोटी आंत से जोड़ता है। इसमें अधिक समय लगने के कारण पेट काफ़ी देर तक खाना पेट में रहता है, जिससे उनको भारीपन का एहसास और असुविधा होती है। आमाशय से आमाशयिक रस का स्रावण कम होने लगता है, जिससे कि भोजन का पाचन ठीक प्रकार से नहीं हो पाता। पाचन रस सही प्रकार से काम नहीं कर पाते, इसलिए कई सारे मिनरल्स जो होते हैं जैसे कैल्शियम और आयरन, इनका एब्जॉर्प्शन ठीक से नहीं हो पाता। आंतों के क्रमानु क्रमाकुंचन में की गति में शिथिलता आ जाती है। क्रमाकुंचन होता है, पेरिस्टालसिस बोलते हैं इसको इंग्लिश में, जिससे जो आंतों का मूवमेंट होता है, जिससे खाना आगे की ओर बढ़ता है। इसमें कमी आ जाने के कारण वृद्धों को कब्ज़ की शिकायत रहने लगती है। छोटी आंतों की दीवारें भी क्षयग्रस्त और कमज़ोर हो जाती हैं, जिससे कि भोजन का अवशोषण ठीक से नहीं हो पाता और शरीर में आवश्यक पौष्टिक तत्व ठीक से नहीं पहुँच पाते और इस, इसके कारण कई सारे पौष्टिक तत्वों की कमी शरीर में हो जाती है। हृदय और रक्त परिसंचरण तंत्र में भी परिवर्तन देखे जाते हैं। बढ़ती आयु के साथ हृदय और रक्त तथा कोशिकाओं से जुड़े कुछ भाग जैसे शिराएँ, धमनी में रेशेदार ऊतक यानी कि फाइब्रस टिश्यूज़ और फैट, फैटी टिश्यूज़ जमा हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो धमनियाँ होती हैं वो कठोर हो जाती हैं। जब इनके माध्यम से अधिक रक्त पंप किया जाता है तो वह उसके अनुरूप फैल नहीं पाती, क्योंकि उनकी दीवारें इतनी सख्त हो जाती हैं। इसलिए युवावस्था की तुलना में जो हार्ट है उसमें जो रक्त भरने की प्रोसेस होती है वो स्लो हो जाती है। वृद्धावस्था में दूसरे अंगों के हृदय की तरह हृदय की जो सेल्स होते हैं, जो कोशिकाएँ होती हैं, वो भी नष्ट होने लगती हैं। इसलिए पहले की भांति इस अवस्था में हृदय अच्छे से रक्त पंप नहीं कर पाता। रक्त नलिकाओं की दीवारों में जैसे हमने बात करी वसा जमा होने के कारण इनका ल्यूमेन छोटा हो जाता है, मतलब जो खून पास होने की जगह होती है इनके बीच से वह छोटी हो जाती है, जिस वजह से एथेरोस्क्लेरोसिस और हृदय से संबंधित कई सारे रोगों के होने की संभावना बढ़ जाती है। आप इन रोगों के बारे में जब हम हृदय रोगों के बारे में, उसमें आहार नियोजन के बारे में चर्चा करेंगे, उसके बारे में अधिक विस्तार से जानेंगे। त्वचा में परिवर्तन देखे जाते हैं या वह परिवर्तन है जो विजिबल होते हैं, यानी कि हम साफ तरीके से देख सकते हैं कि वृद्धावस्था में त्वचा में, बालों में, नाखूनों में परिवर्तन हो जाता है। इस अवस्था में रूखी हो जाती है त्वचा, बेजान लगती है, चमक चली जाती है त्वचा की और त्वचा में बहुत सारी झुर्रियाँ आ जाती हैं, क्योंकि जो सेल्स होते हैं उनके अंदर जो फ्लूइड होता है, उनके संगठन में अंतर आ जाता है। ज़्यादा मात्रा में कोशिकाओं का विनाश होने लगता है और त्वचा मांसपेशियों और अस्थियों से अलग होकर झुर्रियों के रूप में लटकती हुई नज़र आती है। उनका लचीलापन खराब हो जाता है, समाप्त हो जाता है। और इस अवस्था में सेबेशियस जो ग्लैंड होते हैं, जो हमारे त्वचा को नम रखने के लिए तेल का उत्पादन करते हैं, वह कम तेल का उत्पादन करने लगते हैं, जिससे कि त्वचा की नमी बहुत जल्दी चली जाती है और त्वचा रूखी हो जाती है। इसके परिणाम स्वरूप वृद्धों को बहुत ड्राइनेस फील होती है अपने स्किन में। वो हर हर समय इस बात की शिकायत होती है उनको कि त्वचा रूखी हो गई है, सूखापन हो रहा है, खुजली हो रही है। और आयु बढ़ने के साथ साथ त्वचा बहुत ज़्यादा पतली और नाजुक भी हो जाती है, क्योंकि उसके नीचे की सुरक्षात्मक वसा की परत भी खो जाती है, जिससे जल्दी त्वचा पर चोट लगने का खतरा होता है। और जो वृद्ध होते हैं उन्हें स्पर्श, दबाव, कंपन, गर्मी, ठंड का एहसास करने की क्षमता भी कम हो जाती है। एज बढ़ने के साथ साथ बाल सफ़ेद हो जाते हैं और नाखून भी कड़े और चमकहीन हो जाते हैं। उत्सर्जी संस्थान में परिवर्तन अर्थात जो एक्सक्रीटरी प्रोसेस है हमारे बॉडी का, उसमें भी कई सारे परिवर्तन देखने को मिलते हैं। जैसे आप जानते हैं कि जो गुर्दे हैं वह मूल रूप से ज़िम्मेदार हैं हाँ एक्सक्रीशन के लिए और मूत्र प्रणाली का हिस्सा है इसमें मूत्रवाहिनी, मूत्राशय और मूत्र मार्ग यानी कि यूरेटर, ब्लैडर और यूरेथ्रा, ये तीनों शामिल हैं। वृद्धावस्था में क्या होता है कि गुर्दों में जो ऊतक हैं उनकी मात्रा में कमी आ जाती है। नेफ्रॉन्स जो गुर्दों की बेसिक यूनिट है उनकी संख्या घट जाती है। ये नेफ्रॉन्स जो होते हैं रक्त से अपशिष्ट पदार्थ यानी कि जो बेकार पदार्थ होते हैं उनको छानने का कार्य करते हैं और गुर्दे की आपूर्ति करने वाली रक्तवाहिनियाँ कठोर हो जाती हैं, जिसकी वजह से गुर्दे रक्त को धीरे धीरे छानते हैं। और मूत्राशय की दीवार में बदलाव हो जाते हैं, जैसे उनके जो फ्लेक्सिबल टिश्यूज़ होते हैं यानी कि लोचदार ऊतक होते हैं वो कठोर हो जाते हैं और मूत्राशय में खिंचाव कम हो जाता है, जिसके वजह से जो मूत्राशय होता है वह अधिक देर तक और अधिक मात्रा में मूत्र को संचय करके नहीं रख रख पाता। आ, इसकी मांसपेशियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, जिसकी वजह से वृद्ध व्यक्तियों को अक्सर रिसाव या मूत्र असंयम असंयम यानी कि जो मूत्र को रोकने में सक्षम नहीं होना या मूत्र प्रतिधारण यानी कि मूत्राशय को पूरी तरह से खाली करने में सक्षम नहीं होना, इन कॉमन जो समस्याएँ होती हैं इनका सामना करना पड़ता है। सक्रिय तंतुओं की संख्या में कमी हो जाती है, यानी जो एक्टिव टिश्यूज़ होते हैं उनकी संख्या में काफ़ी कमी हो जाती है, विशेषकर हृदय, मस्तिष्क, गुर्दे और अस्थिपेशियों की कोशिकाओं में इनका पुनः निर्माण नहीं हो पाता। और वृद्धों में रोग प्रतिरोधक क्षमता में भारी कमी देखी जाती है। वृद्धावस्था में बीटा लिम्फोसाइट्स जो हमारे इम्यून सिस्टम का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, रोगों से लड़ने की शक्ति का ह्रास हो जाता है क्योंकि इनकी संख्या में कमी हो जाती है। इस कारण जो वृद्ध व्यक्ति होते हैं सर्दी, ज़ुकाम या अन्य बीमारियों से जल्दी ग्रस्त हो जाते हैं। उनकी प्रतिरक्षा प्रतिरक्षा प्रणाली की कोशिका दोषों का पता करने और सही करने की क्षमता भी कम हो जाती है। इससे उनको कैंसर जैसी खतरनाक बीमारियों का खतरा भी बढ़ जाता है।
कुछ समस्याएँ हैं जो वृद्धावस्था में देखी जाती हैं कई तरह की। आपने देखा होगा वृद्धों को अक्सर कोई ना कोई स्वास्थ्य संबंधी समस्या होती है। कई बीमारियाँ जो होती हैं वो ख़राब पोषण की वजह से होती हैं, या जबकि कुछ बीमारियाँ ऐसी होती हैं जिनकी वजह से उनका पोषण स्तर ख़राब हो जाता है और वृद्धों में एक बार रोगी हो जाने पर, बीमार हो जाने पर स्वस्थ होने में भी बहुत ज़्यादा समय लगता है। जो पहली और इम्पोर्टेंट रोग है पोषण संबंधी वृद्धावस्था में वह है गठिया, यानी कि गाउट। इसको अस्थि विकृति भी कहते हैं। पचपन वर्ष से अधिक की आयु में व्यक्ति को गठिया रोग की शिकायत, यानी कि जोड़ों में दर्द की शिकायत अक्सर देखी जाती है। आपने महिलाओं को ये रोग ज़्यादा देखा होगा। इसकी वजह से कई बार उनको चलने फिरने में भी दिक्कत होती है, उनको अपने भोजन के लिए दूसरों पर आश्रित होना पड़ता है, जिसकी वजह से उनके पोषण स्तर में भी काफ़ी कमी हो जाती है। इस रोग में हड्डियों से कैल्शियम और फास्फोरस की मात्रा निकलने लगती है, जिसकी वजह से हड्डियाँ बहुत कमज़ोर और फ्रेजाइल, भंगुर हो जाती हैं, जल्दी टूटने लगती हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि वृद्ध व्यक्तियों को इस अवस्था में उनके आहार में पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम दिया जाना चाहिए, कैल्शियम के खाद्य पदार्थ दिए जाने चाहिए और इसके अलावा विटामिन डी भी उचित मात्रा में देना चाहिए, क्योंकि इसके एब्जॉर्प्शन के लिए विटामिन डी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए आहार में दोनों ही जो पोषक तत्व हैं, कैल्शियम और विटामिन डी का उचित समावेश होना चाहिए। अगली जो बहुत इंपॉर्टेंट बीमारी है वो है मधुमेह, यानी कि डायबिटीज़। डायबिटीज़ होता है जब हम रक्त में जो ग्लूकोज़ का लेवल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इससे और कई सारे जो शरीर के अंग हैं वो भी बुरी तरह प्रभावित होते हैं, जैसे हृदय, आँख, गुर्दे, पैर, इनके जो रोग हो सकते हैं और इनमें कई तरह की जटिलताएँ हो सकती हैं। वृद्धावस्था में मधुमेह को नियंत्रण रखने के लिए पूरे दिन में नियमित समय पर सही आहार लेना बहुत आवश्यक है। कोशिश करना चाहिए कि आहार में वसायुक्त खाद्य पदार्थ, चीनी और मीठी चीज़ें ना लें जो विजिबल शुगर के सोर्स हैं, और कम कैलोरी युक्त आहार लें। आहार में रेशा उचित मात्रा में होना चाहिए और कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले खाद्यों को सम्मिलित करना चाहिए। ग्लाइसेमिक इंडेक्स वह माप है जो किसी भी भोज्य पदार्थ में यह बताता है कि वह भोज्य पदार्थ लेने के बाद वह हमारे रक्त के में कितनी देर में और कितनी मात्रा में जो ग्लूकोज़ का लेवल है वो बढ़ाएगा। तो हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स फ़ूड वो होते हैं जो जैसे हम उनको खाते हैं तो हमारे रक्त का में ग्लूकोज़ का स्तर अचानक से बढ़ जाता है, तो वो जो खाद्य पदार्थ होते हैं वो नहीं लेने चाहिए डायबिटीज़ के पेशेंट्स को। और ज़्यादातर ताज़े फल और सब्ज़ियाँ, चोकर समेत गेहूँ की रोटियाँ, मोटे अनाज, साबुत दालें, दूध, दही, फलियाँ, ये सब कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले खाद्य पदार्थ हैं जो मधुमेह के रोगी को दिए जा सकते हैं। इसके अलावा वृद्धों को नियमित तौर पे हल्का फुल्का व्यायाम या सैर को भी अपनी दिनचर्या में शामिल करना चाहिए।
अब है रक्तचाप और हृदय संबंधी रोग। रक्त के परिसंचरण में रक्त वाहिकाओं की दीवारों पर जो दबाव पड़ता है उसको हम रक्तचाप कहते हैं और सामान्य अवस्था में यह 120 twenty by eighty M M H G होता है। पर वृद्धावस्था में आपने देखा होगा अक्सर उच्च रक्तचाप की समस्या वृद्धों को देखी जाती है जो बहुत घातक होती है और यह वृद्ध लोगों में एक बड़ी स्वास्थ्य समस्या है। यदि इसको अपनी जीवन शैली के बदलाव और दवाइयों से वृद्ध नियंत्रित नहीं करते हैं तो इससे उनको हृदय रोग हो सकते हैं, स्ट्रोक हो सकता है, हार्ट अटैक, आँखों की समस्याएँ हो जाती हैं, किडनी फेलियर हो सकता है, ये कई सारी जटिलताएँ हो सकती हैं। इसके अलावा कई बार क्या होता है कि वृद्ध अल्प रक्तचाप यानी कि लो ब्लड प्रेशर से भी पीड़ित हो सकते हैं, जिसकी वजह से उनको कमज़ोरी, चक्कर या बेहोशी आ सकती है। कभी-कभी अनीमिया की वजह से या पर्याप्त मात्रा में तरल पदार्थ ना लेने की वजह से या किसी भी और मेडिकल कंडीशन की वजह से ये रोग हो सकता है। इसलिए ज़रूरी है कि वृद्धावस्था में नियमित तौर पर अपना रक्तचाप चेक करवाना चाहिए। और बढ़ती आयु के साथ हृदय संबंधित रोग होने की भी संभावना बढ़ जाती है और इन सभी समस्याओं को नियंत्रित करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि उच्च रक्तचाप और रक्त कोलेस्ट्रॉल के स्तर को रोकने, कम करने के लिए वृद्धों को संतुलित आहार लेना चाहिए, जिसमें रेशेयुक्त फल और सब्जियाँ हों, जल हो, वसा कम हो, दूध व दूध से बने खाद्य पदार्थों पर जोर दिया जाए, नमक, चीनी और फैट्स यानी कि वसा, इसका उपयोग बहुत कम या नहीं के बराबर करना चाहिए। इसे अवस्था में अल्कोहल और स्मोकिंग यानी कि धूम्रपान, इससे बचना चाहिए और शरीर के वज़न को संतुलित रखने के लिए नियमित तौर पर व्यायाम करना चाहिए। अगला जो रोग है जो वृद्धों में अक्सर देखा जाता है वो है अल्जाइमर्स रोग। अल्जाइमर्स डिजीज़ ये धीरे धीरे पनपने वाला रोग है जो मस्तिष्क के उस भाग में शुरू होता है जहाँ से मस्तिष्क स्मरण शक्ति को नियंत्रित करता है। अगर यह रोग वृद्धों को हो जाता है तो इस रोग में बुद्धि, भाव और व्यवहार की क्षमता पर बहुत प्रभाव पड़ता है। वृद्ध व्यक्ति बहुत जल्दी चीज़ों को भूल जाता है, वह अपनी रोज़मर्रा की चीज़ों को भी भूलने लगता है। जैसे वह खाना खाकर भूल जाएगा या फिर उसने खाना खा लिया है या भूल जाएगा या फिर वह उस खाने को खाना ही भूल जाएगा। ये इसकी वजह से उसके जो पोषण स्तर पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। इस रोग से बचने के लिए ज़रूरी है कि व्यक्ति स्वयं को मानसिक रूप से व्यस्त रखे और अपना समय वह अपनी किसी रुचि की क्रिया जैसे अपनी कोई भी हॉबी, नाच, गाना, योगा, पूजा, किताबें पढ़ना, खेलना, लोगों से बातें करना आदि में व्यतीत करना चाहिए। संतुलित पौष्टिक आहार लेना चाहिए और अल्कोहल और धूम्रपान से बचना चाहिए। गुर्दे के रोग हो सकते हैं साठ वर्ष के पश्चात।
अधिक आयु के अलावा इसके अन्य मुख्य कारक भी हैं, जैसे मधुमेह, उच्च रक्तचाप या गुर्दे की विफलता का पारिवारिक इतिहास। यानी कि अगर फैमिली में किसी को है तो भी किडनी का रोग हो सकता है। इस रोग में किडनी ख़राब हो सकती हैं और हार्ट हार्ट प्रॉब्लम हो सकती है और मृत्यु तक हो सकती है। इसके लिए ज़रूरी है कि वज़न को नियंत्रण में रखा जाए और वृद्ध व्यक्ति का आहार नियोजन इस प्रकार किया जाए कि उसका रक्तचाप, रक्त में जो ग्लूकोज़ का लेवल है वो कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड, इन सब का स्तर नियंत्रण पे रहे और धूम्रपान और तंबाकू के सेवन से बचना चाहिए। नेत्र रोग हो सकता है वृद्धावस्था में। इस अवस्था में अन्य शारीरिक कार्यों की तरह आँखों की रोशनी बहुत प्रभावित होती है और अक्सर ड्राइनेस हो जाती है आँखों में या मोतियाबिंद बहुत कॉमन प्रॉब्लम है नेत्र रोग जो होता है बुढ़ों में, या फिर दृष्टि की हानि यानी कि कंप्लीट दिखाई ना देना, ये भी परेशानियों का सामना वृद्ध व्यक्तियों को हो सकता है। जो वृद्ध व्यक्ति मधुमेह रोग से ग्रस्त होते हैं उनको डायबिटिक रेटिनोपैथी का सामना कर करना पड़ सकता है। ये एक जटिलता है जो मधुमेह के कारण उत्पन्न होती है और इससे आँखों की रोशनी वहाँ पे बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। जीवन शैली पर का दृष्टि पर सीधा प्रभाव पड़ता है। अगर संतुलित आहार लिया जाता है जिसमें विटामिन ए पर्याप्त मात्रा में हो तो इससे आँखों की कई बीमारियों को रोकने में मदद मिल सकती है। और कई अध्ययनों से ये भी पता चला है कि ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर अगर आहार लिया जाए तो इससे मोतियाबिंद का जोखिम कम हो जाता है। और धूम्रपान भी एक बहुत प्रमुख जोखिम कारक है, इसलिए बचना चाहिए धूम्रपान से। इस तरह से हम नेत्र रोग से बच सकते हैं। तो आपने इस व्याख्यान में जाना कि किस प्रकार वृद्ध व्यक्तियों में कुछ रोग देखे जाते हैं वृद्धावस्था में और कैसे उनके शरीर में परिवर्तन देखे जाते हैं। इस व्याख्यान के अगले भाग में हम इनके आहार एवं पोषण के बारे में बात करेंगे कि पोषण आवश्यकताएँ क्या होती हैं वृद्धों में और किस प्रकार उनका आहार नियोजन किया जाना चाहिए। धन्यवाद।